Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Amazing World में। दोस्तों, आपको पता है कि हमारे समाज में, हमारे देश में सुपरस्टिशन, अंधविश्वास की काफ़ी ज़्यादा चर्चा होती है। अंधविश्वास को लेकर तमाम तरीके की बातें होती है और अंधविश्वास को लेकर लोग काफ़ी ज़्यादा जागरूक भी हैं और उस चीज़ को समय समय पर कहीं ना कहीं बाइकआउट भी करते नजर आते हैं कि ये चीज़ें इस समय मत करो, वो चीज़ें उस समय मत करो, ऐसा करना है तो ये करो, शादी करना है तो इसमें करो, वो करो, तमाम तरीके की बातें होती है। लेकिन इसी अंधविश्वास में एक है छींक आने की प्रक्रिया। जी हाँ, बात करें तो आपको पता होगा कि जब भी कहीं बाहर जाते होंगे आप तो कभी छींक आ जाता है तो आपके परिवार वाले बाहर नहीं जाने देते, कहते हैं कि थोड़ी देर बाद रुक के जाओ। तमाम तरीके की जो सुपरस्टिशन, अंधविश्वास है वो कहीं ना कहीं सामने आता है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ छींक के बारे में। दरअसल बात करूं तो छींक आना एक सामान्य प्रक्रिया है। कभी बदलते हुए मौसम के कारण या कभी किसी एलर्जी के कारण छींक आ ही जाती है, लेकिन उसे अपशकुन के रूप में भी देखा जाता है। खासतौर पर किसी शुभ काम करने से पहले यदि छींक आ जाए तो इसे शुभ नहीं माना जाता है। इसके अलावा घर से निकलते हुए घर के किसी सदस्य को यदि छींक आ जाए तो भी हमारे परिजन हमें कुछ देर के लिए बाहर नहीं जाने देते हैं। हमारे यहाँ छींकने को लेकर बहुत सी प्राचीन मान्यताएं और विश्वास प्रचलित है, लेकिन शायद ही ये लोग जानते हैं कि छींक सिर्फ अशुभ संकेत ही नहीं देती, बल्कि इसमें कुछ शुभ संकेत भी छिपे होते हैं। कौन, कब, कहां और कैसे है छींकता, इस पर शुभ और अशुभ निर्भर करता है। तो चलिए जानते हैं छींकने के कुछ शुभ संकेतों के बारे में। हम में से बहुत कम लोग ये जानते हैं कि यदि कोई व्यक्ति किसी दुर्घटना स्थल, शमशान में या फिर ऐसे स्थान पर जहां कुछ दुख का माहौल बना हुआ, यदि वहां पर छींक देता है तो इसे शुभ संकेत माना जाता है। इसके अलावा ऐसा भी माना जाता है कि यदि किसी शुभ काम के लिए जा रहे हैं और उस समय कोई गाय आपके सामने छींक दे तो आपका कार्य निश्चित रूप से सफल होता ही है। मान्यताओं के अनुसार यदि आप दवाई या किसी प्रकार की कोई औषधि लेते समय छींक दे तो यह शुभ संकेत होता है। दवा लेते वक्त छींक आने पर ऐसा माना जाता है कि बीमार व्यक्ति जल्द ही ठीक हो जाएगा। हम सभी जानते हैं कि घर से किसी कार्य के लिए निकलते हुए यदि छींक आ जाए तो इसे अशुभ माना जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यदि घर से निकलते समय एक या एक से ज़्यादा बार छींक आ जाए तो यह शुभ संकेत होता है। मान्यता है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। खैर, इस अंधविश्वास पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। धन्यवाद।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.